Assalamu Alaikum प्यारे बच्चों, आज हम लर्निंग टू स्पीक कर रहे हैं यूनिट टू में। Read and practice the given dialogue. तो सबसे पहले हम देखते हैं कि dialogue किसे कहते हैं। dialogue का मतलब होता है मुकालमा, a conversation between two or more people. दो लोग या दो से ज़्यादा लोग जब आपस में गुफ्तगू करते हैं तो इसको dialogue बोलते हैं। तो हम कौन सी गुफ्तगू करने लगे हैं उससे पहले हमें पता होना चाहिए कि हु एम आई, मैं कौन हूँ, मैं और आप कौन हैं आपको पता है। हम मुसलमान हैं, हम ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह पढ़ते हैं। मुसलमान होने का क्या मतलब? यानी हम अल्लाह को मानते हैं, अल्लाह की भी मानते हैं और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की भी मानते हैं। अल्लाह को मानना, अल्लाह को तो सभी मानते हैं, लेकिन हमारी कोई मर्ज़ी नहीं है, हम अल्लाह को और उसके नबी की बातों पे अमल करते हैं। वो कैसे? एक हदीस में है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से किसी ने पूछा, मोमिन बुज़दिल हो सकता है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया हाँ। फिर पूछा, क्या मोमिन बखील हो सकता है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया हाँ। फिर पूछा, क्या मोमिन झूठा हो सकता है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया नहीं। तो हमें सबसे पहला सबक ये बच्चों याद रखना चाहिए कि हमने झूठ नहीं बोलना। कोई साथ हो या ना हो, अल्लाह हमेशा साथ होता है। अल्लाह हमारे दिलों को भी देखता है, अंदर से भी देखता है, बाहर से भी देखता है। तो ये याद रखें कि आज के बाद से आपने झूठ मजाक में भी नहीं बोलना, हमेशा सच बोलना है अगर हम मुसलमान हैं। तो हम जब मिलते हैं मुसलमान आपस में तो एक दूसरे के ऊपर सलामती भेजते हैं और कहते हैं Assalamu Alaikum, और उसके बाद जवाब देने वाला कहता है वालेकुम अस्सलाम। अस्सलाम अलैकुम का मतलब होता है सलामती हो तुम पर, और वालेकुम अस्सलाम का मतलब होता है तुम पर भी वैसी ही सलामती हो। हम क्यों ऐसे कहते हैं? क्योंकि अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में फरमाया है, इसका तर्जुमा है, जब तुम को, को कोई दुआ दे तो जवाब में तुम उससे बेहतर कलमे से दुआ दो या उन्हीं लफ्ज़ों से दुआ दो, बेशक खुदा हर चीज़ का हिसाब लेने वाला है। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें सिखाया कि अगर कोई Assalamu Alaikum कहे तो तुम वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि बरकातहू को तुम उसे अच्छी दुआ दो। कुरान मजीद में बहुत जगह सलाम भेजा है अल्लाह ताला ने, सलामुन कौला में रब्बिर रहीम सूरह यासीन में भी है। फिर अल्लाह ताला ने अपने अंबिया के ऊपर सलाम भेजा है। और फिर ये मुख्तलिफ़ आयात हैं कुरान मजीद की जो मैं आप के सामने रख रही हूँ। यानी सलाम भेजना अल्लाह ताला का कुरान का लफ्ज़ है और इसका मतलब है सलामती, आफ़ियत। और सूरह वाक़िया में है कि जन्नत, अहले जन्नत के बारे में कहा गया है कि वो जन्नत में कोई लग़्व और बेकार बात नहीं सुनेंगे, सिर्फ सलाम ही सलाम होगा। तो ये इतनी बड़ी दुआ है जिसको हम हल्का जानते हैं। तो उसके बाद Assalamu Alaikum और वालेकुम अस्सलाम के तबादले के बाद एक बच्ची अपना नाम बता रही है, I am Maryam, मैं मरियम हूँ। और उसके जवाब में दूसरी बच्ची अपना तारुफ करा रही है, I am Sara, मैं सारा हूँ। फिर वो पहली वाली बच्ची पूछती है how are you, आप कैसी हैं? वो उसके जवाब में कहती है I am fine, मैं बेहतर हूँ, thank you, तुम्हारा मेरा हाल पूछने का शुक्रिया। तो आप ये अल्फाज याद कर लें। अब आपको पता चल गया कि हम मुसलमान हैं, हमने झूठ नहीं बोलना, हमने सलामती भेजनी है और जो सलामती भेजता है उसके ऊपर सलामती भेजेंगे। ये अल्लाह ताला ने कुरान में लफ्ज़ अंबिया के ऊपर सलाम भेजा है। अहले जन्नत सिर्फ सलाम ही जन्नत में सीखेंगे, कोई लग़्व और बेकार बात नहीं सीखेंगे। उम्मीद है आपको पसंद आया होगा। इस चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें।